Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं बताने वाली हूँ डीप नेक पे blouse बैक नेक की डिज़ाइन जो आप blouse के किसी भी साइज़ पे बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें base fabric and main fabric दोनों पे अपने साइज़ के अकॉर्डिंग कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, blouse का टोटल लेंथ है ट्वेल्व इंच। वन इंच मैंने इसमें एक्स्ट्रा रख के इस तरीके से फैब्रिक को कट कर लिया है। शोल्डर की विड्थ है फाइव पॉइंट फाइव इंच। तो फ्रेंड्स, आप अपने अकॉर्डिंग शोल्डर की विड्थ रखेंगे एंड आर्मोल है फाइव पॉइंट फाइव इंच। इस तरीके से फ्रेंड्स मार्क करके हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें blouse की फिटिंग रखनी है। तो blouse की फिटिंग है थर्टी इंच, उसका चौथाई भाग हम सेवन पॉइंट फाइव इंच रखेंगे एंड टू इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे। इस तरीके से फ्रेंड्स हमें मार्क करके लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन ड्रॉ कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें आर्मोल पे वन इंच पे गुलाई देना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने वन इंच पे इस तरीके से गुलाई दे दिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लिया है। मेन फैब्रिक को भी हमें इसके साइज़ के अकॉर्डिंग कट कर लेना है। तो मेन फैब्रिक को मैंने चारों तरफ से हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए कट किया है। अब हमें फ्रेंड्स नेक डिज़ाइन के लिए मार्किंग करनी है। तो नेक की विड्थ रखेंगे two point seven five and neck की लेंथ रखेंगे टेन इंच। फ्रेंड्स नीचे साइड से हमें नेक की विड्थ रखनी है टू पॉइंट सेवन फाइव। इस तरीके से फ्रेंड्स हमें मार्क करके लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन ड्रॉ कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नीचे साइड से ढाई इंच पे इस तरीके से मार्क करके एक डब्बा बना लेना है। और नीचे साइड के कोने से हमें ऊपर वाले कोने में इस तरीके से लाइन ड्रॉ करनी है। फ्रेंड्स ऊपर वाले डब्बे में हमें मटके का शेप देना है। तो ऊपर साइड से हम इस तरीके से मार्क करके मटके का शेप देंगे एंड जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसमें हमें इस तरीके से इसको मिला लेना है। इस तरीके से फ्रेंड्स हमने डिज़ाइन के लिए मार्किंग कर ली है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैं कैसे कट कर रही हूँ, इसी तरीके से आपको भी कट करना है। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने फैब्रिक को कट कर लिया है। फ्रेंड्स नीचे साइड से मैंने फैब्रिक की विड्थ रखा है थ्री इंच। तो इस तरीके से हम थ्री इंच पे मार्क करके एक लाइन ड्रॉ करेंगे एंड लाइन ड्रॉ कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें इसको कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें मेन फैब्रिक को राइट साइड पे रखना है इस तरीके से एंड इसके ऊपर हम बेस वाले फैब्रिक को इस तरीके से अच्छे से रख के सेट कर लेंगे। एंड सेट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें इसको हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए इस तरीके से कट कर लेना है। फ्रेंड्स ऊपर साइड से भी हम हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए इस तरीके से कट कर लेंगे।
फ्रेंड्स, बीच से हमें main fabric and base fabric दोनों को कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हम दोनों फैब्रिक को इस तरीके से रखेंगे। मेन फैब्रिक को हमें राइट साइड पे रखना है एंड उसके ऊपर हम बेस वाले फैब्रिक को इस तरीके से रखेंगे। एंड इस तरीके से रख लेने के बाद फ्रेंड्स हमें अच्छे से सेट कर लेना है। अब हमें फ्रेंड्स नेक के ऊपर सिलाई लगानी है, तो सिलाई हम नेक के चारों तरफ लगाएंगे। सिलाई हमें 0.25 जितना गैप रख के हमें सिलाई लगानी है। फ्रेंड्स नीचे साइड से भी हम सिलाई लगा लेंगे ताकि नेक को जब हम पलटे तो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक ना दिखे। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने नेक के ऊपर सिलाई लगा लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें नेक के ऊपर एक बार और सिलाई लगानी है। दूसरी बार सिलाई हम इसलिए लगाएंगे क्योंकि हम विदाउट बकरम का डिज़ाइन बना रहे हैं एंड दूसरी सिलाई हम इसलिए भी लगाएंगे क्योंकि क्योंकि जब हम फिनिशिंग के लिए फैब्रिक को कट करें तो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक कट ना हो। इसके बाद फ्रेंड्स हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेक के ऊपर कट्स लगाना है फिनिशिंग के लिए। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम नेक के चारों तरफ कट्स लगा लेंगे एंड कट्स लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हमें बेस वाले फैब्रिक को बैक साइड में पलट के नेक को हमें सीधी साइड में पलट लेना है। कोने को हमें किसी टूल की हेल्प से बाहर निकाल लेना है एंड इस तरीके से फ्रेंड्स कर लेने के बाद हम नेक के ऊपर आयरन कर लेंगे। अब हमें फ्रेंड्स नेक के दूसरे साइड के फैब्रिक को लेना है एंड इसके ऊपर भी हम सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई मैं इसमें नीचे साइड से लगा रही हूँ। सिलाई हमें 0.25 जितना गैप रख के नेक के ऊपर सिलाई लगानी है। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने नेक के ऊपर सिलाई लगा लिया है। सिलाई लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेक के ऊपर एक बार और सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमने नेक के ऊपर सिलाई लगा लिया है। सिलाई लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेक के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेक के ऊपर कट्स लगाना है फिनिशिंग के लिए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने नेक के ऊपर कट्स लगा लिए हैं। अब हमें फ्रेंड्स बेस वाले फैब्रिक को बैक साइड में पलट के नेक को हमें सीधी साइड में पलट लेना है। नेक को सीधी साइड में पलट लेने के बाद फ्रेंड्स हमें कोने को सुई की हेल्प से निकाल लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें बैक साइड से main fabric and base fabric दोनों को अटैच कर लेना है। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने दोनों फैब्रिक को अटैच कर लिया है। अटैच कर लेने के बाद फ्रेंड्स चारों तरफ के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे।
एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें बैक की टक्स को लगाना है। तो शोल्डर के बीच से हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे एंड नीचे साइड से हम फोर इंच की लेंथ पे बैक की टक्स को लगा लेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें दूसरे साइड के भी फैब्रिक को बैक साइड से main fabric and base fabric दोनों को अटैच कर लेना है। अटैच कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें बैक की टक्स को लगाना है। तो फ्रेंड्स हमें शोल्डर के बीच से इस तरीके से फोल्ड करके नीचे साइड से हमें फोर इंच की लेंथ पे बैक के टक्स को लगा लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने दोनों साइड के फैब्रिक को स्टिच कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें नीचे साइड के पट्टी को जो हमने कट किया था उसको लेना है। मेन फैब्रिक को हम राइट साइड पे रखेंगे एंड उसके ऊपर हम बेस वाले फैब्रिक को इस तरीके से रख के अच्छे से सेट कर लेंगे। सेट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स सिलाई हमें 0.25 जितना गैप रख के एक साइड से सिलाई लगानी है। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें दूसरे साइड भी फैब्रिक के ऊपर सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम दूसरे साइड से भी कट कर लेंगे। एंड बीच में हमें इस तरीके से कट्स लगा लेना है दोनों साइड। इसके बाद फ्रेंड्स हम फैब्रिक को सीधी साइड में पलटेंगे। तो फैब्रिक को हमें अंदर के साइड में इस तरीके से करते हुए किसी टूल की हेल्प से फैब्रिक को हमें सीधी साइड में पलट लेना है। फैब्रिक को सीधी साइड में पलट लेने के बाद फ्रेंड्स हम इसके ऊपर आयरन कर लेंगे। अब हमें फ्रेंड्स ऊपर की साइड के दोनों फैब्रिक को लेना है एंड बीच में हम बटन को टक करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे आप अपने पसंद से कोई भी बटन टक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने बटन को टक कर लिया है। अब हमें फ्रेंड्स नीचे साइड से पट्टी को अटैच करना है। तो इस तरीके से हम पट्टी को रखते हुए अच्छे से सेट कर लेंगे। सेट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हम पिन से अटैच कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स सिलाई को हमें लॉक करते हुए इस तरीके से पट्टी के ऊपर सिलाई लगानी है। कोने पे भी हम सिलाई को लॉक करते हुए इस तरीके से पूरे फैब्रिक पे सिलाई लगा लेंगे। एंड सिलाई लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हमें इसके नीचे से एक और सिलाई लगानी है। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने फैब्रिक के ऊपर सिलाई लगा लिया है। सिलाई लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। इस तरीके से फ्रेंड्स हमने डिज़ाइन बना लिया है। फ्रेंड्स blouse का डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। And thank you for watching my video. Please like and subscribe my channel. Thank you guys, thank you so much.